दोस्तों, आज का एक महत्वपूर्ण टॉपिक्स जो करेंट अफेयर से जुड़ा हुआ है, आपके एग्जाम में एक या दो प्रश्न इससे मिलेंगे। आप बीपीएससी प्रीलिम्स या सीडीपीओ या बिहार एसआई मेंस का एग्जाम देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को देखना नहीं भूले, क्योंकि भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों द्वारा जो ऑपरेशन रेस्क्यू चलाए गए हैं उन महत्वपूर्ण ऑपरेशन के बारे में हम जानकारी देंगे और यह आपके एग्ज़ाम के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए चलते हैं कौन-कौन से रेस्क्यू ऑपरेशन भारत सरकार ने हाल के दिनों में चलाई है। एक राहत बचाव के लेकर के ऑपरेशन चलाया जाता है रेस्क्यू, जैसे ऑपरेशन गंगा, यह एक रेस्क्यू ऑपरेशन है और यह शुरू किया गया था विदेश मंत्रालय द्वारा 27 फरवरी 2022 को, क्योंकि 24 फरवरी 2022 को रसिया वर्सेस यूक्रेन के युद्ध बीच युद्ध छिड़ गए। इन युद्ध के बाद भारत और हमारे पड़ोसी मुल्क के जो लोग थे यूक्रेन में फंस गए, उन्हें वापस लाने के लिए भारत सरकार के विदेश मंत्रालय ने एक ऑपरेशन क्रिएट किया जिसका नाम है ऑपरेशन गंगा। और ऑपरेशन गंगा के अंतर्गत यूक्रेन के जितने भी पड़ोसी देश जैसे हंगरी, पोलैंड, रोमानिया इत्यादि जगहों में जाकर के भारतीय हमारे फंस गए थे। चूँकि यूक्रेन ने हवाई यातायात की साधने को उसने बंद कर दिया था, तो आसपास के जितने भी पड़ोसी मुल्क थे वहाँ हमारे भारतीय और हमारे पड़ोसी मुल्क के लोग जाके फंस गए। उन्हें घर वापसी के लिए ऑपरेशन चलाया गया था जिसका नाम है ऑपरेशन गंगा। तो ऑपरेशन गंगा रोमानिया, पोलैंड और हंगरी में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाया गया था। यूक्रेन के दक्षिणी सीमा पे पड़ता है रोमानिया और पोलैंड यूक्रेन के पश्चिमी सीमा पे पड़ता है और हंगरी दक्षिण पश्चिम दिशा में, यूक्रेन के दक्षिण पश्चिम दिशा में हंगरी पड़ता है। तो रोमानिया, हंगरी और पोलैंड से भारतीयों को वापस लाने के लिए भारत सरकार के विदेश मंत्रालय द्वारा यह रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया था। तो यह काफ़ी इम्पोर्टेंट है और इससे लगभग बाईस हज़ार समथिंग लोगों को भारत लाया गया। फिर दूसरी महत्वपूर्ण ऑपरेशन चलाई गई operation devishakti। यह भी काफ़ी चर्चा का विषय रहा। operation devishakti 16 अगस्त से लेकर के 21 अगस्त 2021 तक के बीच में चली और यह ऑपरेशन अफगानिस्तान में फंसे भारतीय और वहाँ के कुछ भारतीय मूल के लोगों को वापस लाने के लिए यह ऑपरेशन भारत सरकार के विदेश मंत्रालय ने चलाई थी। काबुल और दुशांबे से, दुशांबे तजाकिस्तान की राजधानी है, वहाँ से लोगों को वापस लाया गया क्योंकि तालिबानी संगठन ने 15 अगस्त 2021 को अफगानिस्तान की राजधानी काबुल पर कब्जा कर लिया। उसके बाद वहाँ हिंसात्मक गतिविधियाँ होने लगी। इसको देखते हुए भारत सरकार ने operation devishakti चलाया। तो operation devishakti का संबंध सीधा अफगानिस्तान में फंसे भारतीय और भारतीय मूल और साथ साथ पड़ोसी मुल्क के लोगों को वापस लाने के लिए चलाया गया था। तीसरा महत्वपूर्ण operation, operation Vande Bharat mission. Operation Vande Bharat mission जो है 7 मई 2020 को फर्स्ट कोरोना काल के दरमियान चलाया गया था। इसमें भारत और इसके पड़ोसी देशों के लगभग 2 लाख से अधिक लोगों को घर वापसी की गई। लॉकडाउन और कोरोना काल के दौरान ये लोग गल्फ खाड़ी और विभिन्न यूरोप और एशियाई देशों में फंस गए थे। लगभग 12 देशों से लगभग 2 लाख लोगों को भारत और उनके पड़ोसी मुल्कों में वापस लाया गया। इसीलिए ऑपरेशन चलाया गया था। इस ऑपरेशन का नाम है Vande Bharat mission. Vande Bharat mission corona काल में चलाई गई थी, कोरोना काल के पहले फेज में चलाया गया था और लॉकडाउन में फंसे भारतीयों और पड़ोसी मुल्क के लोगों को विदेशों से वापस लाने के लिए भारत सरकार के विदेश मंत्रालय ने ऑपरेशन वंदे भारत मिशन चलाई गई थी। और इन जितने भी ऑपरेशन के नाम लिए हैं, इन ऑपरेशन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई एयरक्राफ्ट जिसका नाम है aircraft C-17 Globemaster. Aircraft C-17 Globemaster की क्या विशेषता है उसके बारे में जान लें। यह एक बाहुबली की तरह विकट स्थिति में, चाहे वह बाढ़ की स्थिति हो या कोरोना काल की स्थिति हो या विभिन्न तरह के रेस्क्यू ऑपरेशन हो, इसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इस एयरक्राफ्ट का, इस हवाई जहाज़ एयरक्राफ्ट का नाम है C-17 Globemaster. Boeing McDonnell Douglas company जो अमेरिका की कंपनी है उसके द्वारा यह तैयार की गई है और भारतीय वायुसेना में 2013 में इसे शामिल किया गया। और इसकी स्पीड जो है 950 किलोमीटर पर आवर्स है और इसकी लंबाई 53 मीटर है। इसकी स्पीड जो है 950 किलोमीटर पर आवर्स की रफ्तार से चलती है। यह दुर्गम पहाड़ी इलाकों में भी चलने में सक्षम है। लद्दाख जैसे दुर्गम पहाड़ी इलाकों में यह आसानी से उतारे जा सकते हैं। इसका वजन यह जो है 70 टन वजन ले जाने में सक्षम है, यह 70 टन वजन को कैरी करने में सक्षम है। 3 हेलीकॉप्टर और 2 ट्रकों को आसानी से वह एयरक्राफ्ट कर सकता है, इसको कैरी कर सकता है, जिसका नाम है aircraft C-17 Globemaster. Airlift करने की क्षमता है इसमें 500 से 700 लोगों को आसानी से यह एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की कैपेसिटी रखता है। जितने भी operation ganga, devishakti या वंदे भारत मिशन जो बोले हैं उनमें इसकी महत्वपूर्ण रोल रही है। C-17 का प्रयोग कर सफल रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया है। और कोरोना काल 2021 में ऑक्सीजन राज्य के, भारत के विभिन्न राज्यों में पहुंचाने के लिए भी C-17 Globmaster का इस्तेमाल किया गया था। बिहार में आए बाढ़, पिछले आठ साल आठ साल पहले जो बिहार में बाढ़ आई थी उसमें रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया था इसी के द्वारा। और 2013 में फिलीपींस में एक भयंकर तूफान आई थी, उसमें भी C seventeen Boeing C seventeen Globemaster का इस्तेमाल किया गया था। यह दुनिया का सबसे बड़े मालवाहक जहाज़ों में से एक है। यह इस एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल हम रेस्क्यू ऑपरेशन विभिन्न उद्देश्यों से करते हैं। और इन operation Ganga, operation Devi Shakti, operation Vande Bharat mission के अलावे एक महत्वपूर्ण मिशन ऑपरेशन समुद्र शक्ति का प्रयोग भी कोरोना काल में किया गया था। दो फेज में ऑपरेशन समुद्र शक्ति को दो फेज में चलाए गए, एक फेज 2020 में और दूसरा फेज 2021 में। ऑपरेशन समुद्र शक्ति का इस्तेमाल भारतीय नौसेना द्वारा एक रेस्क्यू ऑपरेशन के द्वारा आईएनएस मगर और आईएनएस जलसवा के इस्तेमाल से प्रयोग करके किया गया था। इसको समझेंगे। ऑपरेशन समुद्र शक्ति का मूल उद्देश्य था वर्ष 2020 में कोरोना काल में फंसे मालदीव और आसपास के पड़ोसी मुल्कों में जो लोग भारतीय फंस चुके थे उन्हें वापस लाने के लिए यह एक नौसेना जलयान पोत है, जिसके द्वारा रेस्क्यू ऑपरेशन चला करके 8 मई 2020 को भारतीयों को सुरक्षित घर वापस लाया गया मालदीव और आसपास के पड़ोसी मुल्कों से। और इसमें जो इस्तेमाल किया गया जलयान पोत का, उसका नाम है आईएनएस मगर और आईएनएस जलसवा। बहुत इंपॉर्टेंट है आईएनएस मगर और आईएनएस जलसवा का इस्तेमाल प्रथम कोरोना काल 2020 में जब आई थी पेंडेमिक, उससे आसपास के मुल्क में जो लोग फंसे हुए थे वापस लाने के लिए नौसेना का द्वारा चलाया गया एक महत्वपूर्ण रेस्क्यू ऑपरेशन था। फिर सेकेंड फेज में 2021 में जब कोरोना जैसे भयंकर पेंडेमिक आई, उसको ध्यान में रखते हुए 1 मई 2021 को सेकेंड फेज में ऑपरेशन समुद्र शक्ति चलाया गया। और इसमें फर्स्ट फेज में तो आईएनएस मगर और आईएनएस जलसवा का इस्तेमाल किया गया था लोगों को रेस्क्यू कर वापस लाने के लिए। और इसमें मेडिकल और ऑक्सीजन को विभिन्न पड़ोसी देशों से भारत लाने के लिए ऑपरेशन समुद्र शक्ति का सेकेंड फेज का इस्तेमाल किया गया था। और यह ऑपरेशन चलाया गया था 1 मई 2021 को। और इस नौसेना द्वारा, भारतीय नौसेना ने इस ऑपरेशन को कंडक्ट किया। और इसमें आईएनएस तलवार और आईएनएस कोलकाता जैसे नौसेना पोत का इस्तेमाल किया गया। कतर और कुवैत से ऑक्सीजन सप्लाई की गई, लगभग चालीस चार सौ सिलेंडर ऑक्सीजन भारत लाया गया। उसी तरह से बहरीन से चौवन मीट्रिक मीट्रिक टन तरल ऑक्सीजन भारत लाया गया। और फिर इन ऑक्सीजन को भारत के विभिन्न हिस्सों में पहुंचाने के लिए C-17 Globmaster का इस्तेमाल किया गया, जो बता दिए हैं कि C-17 Globmaster जो है एक महत्वपूर्ण एयरक्राफ्ट है। यह 2013 में अमेरिकी कंपनी के सहयोग से भारत लाया गया था एयर मतलब एयरफोर्स में इस्तेमाल करने के लिए। और यह दुनिया के सबसे बड़े माल ढुलाई यानी मालवाहक पोतों में से, मालवाहक एयरलाइंस जहाज़ों में से एक है। तो कहने का मतलब हो गया ऑपरेशन समुद्र शक्ति का जो इस्तेमाल किया गया था दो फेज में, फर्स्ट फेज में लोगों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन समुद्र शक्ति का संचालन किया था भारतीय नौसेना, और फर्स्ट फेज में आईएनएस मगर, आईएनएस जलसवा का इस्तेमाल किया गया था। और रेस्क्यू के द्वारा घर वापसी की गई लोगों का, भारतीय लोग जो मुल्क पड़ोसी मुल्कों में फंसे हुए थे उन्हें लाने के लिए। और सेकेंड फेज में जो है तरल ऑक्सीजन, चूँकि सेकेंड कोरोना काल में काफ़ी ऑक्सीजन की किल्लत हो रही थी और भारत में ऑक्सीजन मिल ही नहीं रहे थे, वैसी स्थिति में पड़ोसी मुल्कों द्वारा ऑक्सीजन सप्लाई के लिए इसका इस्तेमाल किया गया।